नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, आपको बता दें कि आज रात 11 बजे से आपके जीवन काल में भगवान सूर्यदेव के आशीर्वाद से बड़े चमत्कार होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, दरअसल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह समय रविवार का दिन रहेगा, यानी भगवान सूर्यदेव का दिन रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, यह समय आपके जीवन अंतराल में इनके आशीर्वाद से आपके जीवन काल में कई ऐसे महत्वपूर्ण बदलाव होंगे, कई बड़े ऐसे परिवर्तन होंगे जिन्हें जानकर आपको खुशी से पागल हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यह समय भगवान सूर्यदेव के आशीर्वाद से आपको प्रत्येक क्षेत्र में शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी, क्योंकि दोस्तों यह समय ग्रहों की दुर्लभ स्थिति बनने वाले हैं, जिनके कारण आपको लाभ ही लाभ और बड़ी कामयाबी आपको हाथ लगने वाले हैं। और दोस्तों यह समय आपके जीवन काल में खुशियां ही खुशियां रहने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान सूर्यदेव हमेशा अपने भक्तों के जीवन काल में कुछ ऐसे बदलाव करते हैं, कुछ ऐसे बड़े चमत्कार करते हैं जिनसे उनके जीवन में वे सभी खुशियां आती है जिनके लिए वे दिन रात मेहनत करते हैं। जी हाँ दोस्तों, और यह समय भी आपके जीवन में वे सारी इच्छाएं पूरे होने वाले हैं, वे सभी सपना पूरे होने वाले हैं जो कि दोस्तों आप पिछले समय में सोच के रखे थे। जी हाँ दोस्तों, अब आप दिन दोगुनी और रात चौगुनी तरक्की करने वाले हैं। दोस्तों इस वीडियो में आपके जीवन से जुड़ी और भी महत्वपूर्ण बातें दिए गए हैं, इसलिए दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से अंत तक जरूर देखें। उससे पहले दोस्तों उससे पहले दोस्तों जो भगवान सूर्यदेव के सच्चे भक्त हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, एक लाइक अभी जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से श्रद्धा भाव से जय सूर्यदेव जरूर लिखें, ताकि सूर्यदेव का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो सके। और दोस्तों आपको इस वीडियो में किन चीज़ों से बचना है, किन किन चीज़ों से फायदा होगा, आपके पारिवारिक जीवन में, घर के माहौल में कैसा रहने वाले हैं, और दोस्तों आपके स्वास्थ्य में, बिजनेस और व्यापार में कैसे रहेंगे। और दोस्तों इस वीडियो के अंत में एक उपाय भी बताए हैं जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें, जिससे समय समय पर हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं चाणक्य नीति के अच्छे ज्ञान से। दोस्तों आचार्य चाणक्य जी कहते हैं, जिंदगी मिली है तो कुछ बनकर दिखाओ, आज वक्त खराब है तो क्या हुआ, एक दिन इसे बदल कर दिखाओ। इसी के साथ हमेशा डरते रहने से अच्छा है कि एक बार खतरे का सामना किया जाए। हमेशा डरते रहने से अच्छा है कि एक बार खतरे का सामना किया जाए। इसी के साथ अपने जीवन की राह खुद चुनो, अपने जीवन की राह खुद चुनो, क्योंकि कभी सुना है कि पक्षी बैठा रहा दाने के आस में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज अपनी महत्वपूर्ण योजनाओं को क्रियान्वित करने का उचित समय है। गृह गोचर आपके पक्ष में है। अपनी क्षमता व ऊर्जा का भरपूर उपयोग करें। आप एक नए जोश और आत्मविश्वास के साथ अपने कार्यों के प्रति समर्पित रहेंगे और सफल भी होंगे। सकारात्मक गतिविधियों तथा लोगों के संपर्क में रहने से आपके व्यक्तित्व में भी उचित निखार आएगा। किसी धार्मिक गतिविधि में भी आपका विशेष योगदान रहेगा। आपकी बुद्धिमानी तथा पारिवारिक रवैया आपके लिए लाभदायक स्थितियां बनाएगा। सिर्फ भावनाओं की बजाय व्यवहारिक दृष्टिकोण रखें। किसी रिश्तेदार के यहाँ मांगलिक कार्य में भी शामिल होने का निमंत्रण मिल सकता है। दोस्तों, किसी पारिवारिक समस्याओं को सुलझाने में आपका प्रयास रहेगा और आप उसमें कामयाब भी रहेंगे। संतान की ओर से कोई शुभ समाचार मिलने से मन प्रसन्न रहेगा तथा मनोरंजन संबंधी प्रोग्राम भी बनेंगे। दोस्तों, आपको सकारात्मक रवैया आपको कोई भी निर्णय लेने में मदद करेगा और इसके प्रभाव से रिश्तेदारों तथा घर परिवार में भी आपके संबंध मधुर हो जाएंगे। पारिवारिक सुख सुविधा को लेकर शॉपिंग आदि में भी समय व्यतीत होगा। आज आप अपनी प्रतिभा व बौद्धिक क्षमता के बल पर कुछ ऐसा कार्य कर जाएंगे कि आप खुद ही आश्चर्यचकित रहेंगे। समाज तथा निकट संबंधियों में भी आपका सम्मान बढ़ेगा। दोस्तों, आज आपको ऐसी चमत्कार देखने को मिलेंगे कि आप सपने में भी नहीं सोचे होंगे। अब आपको अनेक कारणों से अनेक तरह से चमत्कारी व खुशखबरियां आपको मिलने वाली हैं। आज राजनीतिक संबंध आपको फायदा दे सकती है। जनसंपर्क का दायरा भी बढ़ेगा, जिससे आपको अपनी पहचान भी मिलेगी। दोस्तों, सामाजिक तथा सोसाइटी संबंधी गतिविधियों की तरफ से आपका रुझान बढ़ेगा, परंतु इसके साथ अपने स्वयं के कार्यों के प्रति भी जागरूक रहें और अपनी योजना को गोपनीय तरीके से क्रियान्वित करें, क्योंकि यह चमत्कार और कामयाबी देखकर आपके दुश्मन कुछ करने की कोशिश करेंगे। इसलिए दोस्तों सावधान रहें। दोस्तों, इन दिनों में आप कई बदलाव ला रहे हैं, मनचाही उपलब्धियां हासिल होगी। अब अपनी योग्यता और कार्यकुशलता से हर परिस्थिति को संभाल लेंगे। रुके हुए कामों में अब गति आएगी। सुविधाओं के साथ आध्यात्मिक उन्नति भी होगी, खास तौर से इन लोगों के लिए जिनके साथ संपर्क बढ़ेंगे। कुछ खास लोगों के साथ संपर्क बढ़ेंगे जो कि आपके तरक्की में मददगार होंगे। दोस्तों, आपके नेगेटिव की बात करें तो इस समय किसी भी तरह की यात्रा करना समय और पैसे दोनों का ही नुकसान होगा। पड़ोसियों के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर कहासुनी हो सकती है, जिसका असर परिवार के सुख शांति पर भी पड़ेगा। इसलिए बेहतर है कि दूसरों की समस्याओं में ना उलझें। बच्चों के करियर को लेकर कुछ चिंता रह सकती है, परंतु धैर्य रखें, जल्दी परिस्थितियां अनुकूल हो जाएगी। वाहन अथवा प्रॉपर्टी से संबंधित लोन लेने से पहले सारी संभावनाओं पर उचित विचार कर लें। पैसों के लेन देन संबंधित कार्यों को बहुत ध्यानपूर्वक करें। इसकी वजह से घर में भी कोई गलतफहमी उत्पन्न हो सकती है।
दोस्तों, व्यवसाय में आजकल मार्केट में आपकी छवि बहुत अच्छी बनी हुई है। कोई बाहरी ऑर्डर मिलने की संभावना है। काम के तरीके को उजागर न करें। जलन की भावना से कोई आपका नुकसान पहुंचा सकता है। सरकारी सेवारत लोग अवांछित लोगों के साथ मेल मिलाप न रखें। दोस्तों, व्यावसायिक गतिविधियों पर पारिवारिक समस्याओं को हावी न होने दें। आज संपर्क सूत्रों और मार्केटिंग संबंधी कार्यों पर अधिक समय व्यतीत करें, क्योंकि इन्हीं द्वारा आपको महत्वपूर्ण ऑर्डर प्राप्त हो सकते हैं। व्यावसायिक गतिविधियों के लिए गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल है। समय का भरपूर सदुपयोग करें। इस समय वर्तमान गतिविधियों पर ही ध्यान रखना जरूरी है। फायदेमंद परिस्थितियां बन रही है, लेकिन मार्केट तथा मीडिया से संबंधित कार्यों में अपना समय व्यर्थ न करें। दोस्तों, वहीं बात कर लेते हैं लव लाइफ की। घर के सदस्य आपकी परेशानियों को समझकर आपका सहयोग करेंगे, जिससे आपका मनोबल बना रहेगा। युवाओं के प्रेम संबंध सुखद और मर्यादापूर्ण रहेंगे। पति पत्नी के संबंध में प्रगाढ़ता रहेगी। पार्टनर व परिवार के साथ लॉन्ग ड्राइव पे जाना आपके तनाव को कम करेगा। घर व व्यवसाय में सामंजस्य बनाकर रखने से सुखनामा माहौल बना रहेगा। प्रेम संबंधों को मर्यादापूर्ण रखें। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो काम की अधिकता की वजह से आपका स्वास्थ्य प्रभावित होगा। अपनी क्षमता के अनुसार ही कार्य करें तथा उचित आराम भी लें। गर्मी की वजह से सिर दर्द या माइग्रेन रहेगा, इसलिए गर्मी से अपना बचाव रखें। स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। अपना घर का माहौल व्यवस्थित रखें। रोज सुबह योगा और व्यायाम करें, शरीर तंदुरुस्त और फिट रहेंगे। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, आज भगवान सूर्य को पूजा करने का दिन है। आप स्नान निर्वत होके बगैर मन में किसी तरह की शंका लाए मन में ही मन सूर्योदय को प्रणाम करते हुए पूर्व दिशा की ओर मुंह करके सूर्योदय की पूजा करें और तांबे के बर्तन से सूर्योदय को अर्घ प्रदान करें। सूर्य को अर्घ देते समय जल में लाल फूल और थोड़ा सा कुमकुम भी डालें। इस उपाय को करने से भगवान सूर्य की शीघ्र ही कृपा प्राप्त होती है और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग सादा है और भाग्यशाली अंक आठ है। दोस्तों, सूर्यदेव का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय सूर्यदेव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।